कि दोस्तों यदि आपने बीटेक बीए की डिगरी ली हुई है और आप अपना सिविल इंजिनेरिंग मेकैनिकल इंजिनेरिंग या इलेक्ट्रिकल इंजिनेरिंग में अपना बविश्य तलास रहे हैं तो यहां पर जो वेकेंसी निकली हुई है वो आप लोग के लिए है उससे पहले आप मेरे नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे क्लिक कर दीजेगा जिससे आने वाले टाइम के वीडियो आपको टाइम से मिल जाएंगे दोस्तों हर्याना के सिचाई और जल संसाधन विभाग में जूनियर इंजिनियर के 400 पदों के लिए भरतिया निकली हु उसे परां जो है परफिक्ट कैंडिडेट को ये लोग तलास कर रहे हैं इसमें जो इन्होंने बाफने जो वेकेंसीज हैं उनका जो परोफाइल है आपका जूनियर इंजिनियर चाहिए सिविल में ज Caykill में जाए लगबहग 360 वेकेनसी हैं और जूनियर इंजिनियर मेकेनिकल डिपार्टमेंट में जो लगभग 28 वेकेंसी हैं और जूनियर इंजिनियर इलेक्ट्रिकल में भी चाहिए जिसमें लगभग लगभग 12 पद हैं अभी भी और टोटल मिलाके लगभग लगभग 400 पदों पर ये वेकेंसियां निकली हुई हैं आपके पास में योगेता होनी चाहिए आप माननेता प्राप्त विश्विद्दाले से या संस्थान से बिटैक होने चाहिए या आपके पास में संबंधित विश्या में कोई बैचलर डिगरी होनी चाहिए चाहें तो बैचलर डिगरी सिविल में हो चाहें वो बैचलर डिगर आपने इलेक्ट्रिकल मिली हुई हो आयू सीमा की जरूर बात करता हूँ यहाँ पर आयू सीमा मिनिमम सेवन्टीन यर से लेके 45 यर तक है मतलब आप 17 साल से लेके और मैक्जिमम आप 45 साल तक हैं तो आप एपलाई कर सकते हैं और इसमें जो आवेदन सुल्क है वो पुडशों के लिए 150 रुपे आवेदन सुल्क रखा है इन्होंने और महिलाओं के लिए 75 रुपे आवेदन सुल्क है और आवेदन जो है आपको ओनलाइन करना है और आवेदन जो ओनलाइन करना है वो विबाग की जो website है वो मैं यहाँ पर लिख दूँगा और आपको discussion box में भी मिल जाएगी आपको online आविदन करना है विबाग की website है www.hid.gov.in ठीक है दोस्तों आपको इस website पर जाकर apply करना है और हाँ interview में जानने से पहले अपने work से related सीज़ों को एक बार ध्यान से समझ के चाहिएगा तो आपका selection होने में थोड़ा आसानी हो जाएगी ठीक है दोस्तों मिलता हूँ next video में आप ये मेरा channel अभी तक अगर subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजे और अगर ये video पसंद आए तो अपना share जरूर कर दिजेगा अपने family और friends में ठीक है friends have a nice day bye bye